हेलो दोस्तों, क्या आप जानते हो कि शिवलिंग की उत्पत्ति कैसे हुई है? नहीं तो सुनिए। तो पौराणिक कथाओं के अनुसार सृष्टि बनने के बाद भगवान विष्णु और ब्रह्मा जी में युद्ध होता है। दोनों खुद को सबसे अधिक शक्तिशाली सिद्ध करने में लगे थे। इसी दौरान आकाश में एक चमकीला पत्थर दिखाई दिया और आकाशवाणी हुई कि इस पत्थर का जो भी अंत ढूंढ लेगा वह ज्यादा शक्तिशाली माना जाएगा। मान्यता यह है कि वह पत्थर शिवलिंग ही था।
तो अंत में दोस्तों, आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और एक लाइक कर दीजिए। Thank you.